को लेकर अमेरिका में बहुत बड़ा फैसला हो सकता है इसराइल के प्रदान मंत्री बन्यामिन नेतनियाहू इस वक्त अमेरिका में है और उनकी मुलाकात अमेरिका के रास्पती जो बाइडन से होने वाली है लेकिन इस बीच यमन के यूथी विद्रोहियों ने ऐसा प्लान है जिसके बाद इसराइली सेना के हैट क्वार्टर में एलाम बचने लगा है देखिए इसी पर स्पेशल रिपोर्ट जब नेतन याहू बाइडन की मुलाकात और अमेरिकी कॉंग्रेस में संबोधन को लेकर पूरी दुनिया इसराइल की चर्चा कर रही है तब इसराइल के दुश्मान एक बहुत बड़े हमले की तयारी कर रहे हैं यह हमला भी कुछ ऐसे ही हो सकता है 19 जुलाई शुक्रवार का दिन खुलने वाला था कि रात तीन बजए ये ड्रोन समंदर की तरफ से तेल अभी में दाखिल होता है और कुछ ही सेकंड बाद एक बार फिर देखी वो ड्रोन अटाक जिससे इसराइल बच नहीं सका अब ऐसे ही कई हमले इसराइल के तेल के कुओं और गैस फील्ड पर करने की तैयारी हो रही है भूमद्य सागर में इसराइल के कई तेल और गैस के भंडार है और यहां उसके ओयल रिग्स पर ड्रोन अटाक किया जा सकता है यही यमन की ड्रोन फोर्स का नया टागेट बन सकते हैं इन पर हमलों को रोक पाना इसराइल के लिए आसान नहीं होगा ओयल रिग्स पर हमले का मतलब है कि इसराइल की एनरजी इंडास्ट्री की तबाही भुमदे सागर में इसराइल की तमा लिवियाथान और करीश गैस फील्ड है यहां इसराइल हर साल 21 सरब क्योपिक मीटर गैस का उतपादन करता है इस गैस फील्ड से मिस्र और जॉर्डन को भी गैस की सप्लाई की जाते है ऐसे में नितन याहू के बेचैनी बहुत ज्यादा है तेल अवीव पर हुए ड्रोन अटाक के बाद इसराइल को अपने शहरों से ज्यादा अपने तेल के कुणों की चिंता सता रही है क्योंकि यहां पर हमला रोपना आसान नहीं होगा जब तेल अवीव में आधी रात तीन बजे हमला हुआ तो धमाका बहुत बड़ा था किसी को समझ नहीं आया कि आखेर हुआ क्या सड़कों पर लोग बद हवास हालत में नजर आए इस हमले में एक व्यक्ति की मौत हो गए दस लोग जक्मी हुए हैं तेल अवीव में अफरा तफरी मच गए ड्रोन से हुए इस धमाके ने इसराइल को बुरी तरह से हिला कर रख दिया लोग सड़कों पर निकल आए साइरन बजने लगे आखिर इसराइल की राजधानी में दुश्मन का ड्रोन कैसे गुस गया कैसे इसराइल का सबसे मजबूट किला आग के शोलों से चकना चूर हो गया तेल अवीव में जहां अटैक हुए वो तेल अवीव का याफा हिलाका है और जस ड्रोन से यमन ने हमला किया उस ड्रोन का नाम भी याफा है लगर तखकीर इस बीचानो ומהממצאים בזירה ובמערכות הצבאיות עולה כמדובר בכלי טייס בלתי מאויש מדגם צימד 3 लारכतेनो הוא הגיע मतימן अद तल अवीव צימד 3 הוא אמצעי לחימה איראני याफा ड्रोन कि बारे में कहा जहारा है कि ये איראן समिले ड्रोन कि नकल इसका असली नाम समथ 3 है इस ड्रोन की रेंच 2000 किलोमिटर है अब इस ड्रोन का रूट देखी जिसनी इसराइल को चौंका दिया ये ड्रोन लाल सागर के उपर से होते हुए सुएज नहर के उपर से गुजरा नीचे अमेरिका के बड़े-बड़े वार्शिप देखते रह गए कोई उस ड्रोन को ट्राक नहीं कर पाया इसके बाद ये ड्रोन धूमत देश सागर की तरफ से इसराइल में घुसा इसराइल के बड़े-बड़े रेडार इस ड्रोन को ट्राक नहीं कर पाया और फिर तेल अवीब में इस ड्रोन ने अपने टागट पर बड़ा धमाका किया 2000 किलोमिटर की रेंज वाले ड्रोन का मतलब है कि यमन के हूथी वी द्रोही इसराइल को आसानी से निशाना बना सकते हैं चाहे वो इसके शहरी इलाके हूँ चाहे वो उसके ओयल रिग्स हों या फिर इसराइल के बंदरगा हूथी वे द्रोहीयों के टागट पर इसराइल के जो बड़े बंदरगा हैं उसमें हाइफा और एलाग पोर्ट सबसे आगे हैं हाइफा का बंदरगा भूमद्दे की तरफ है जबकि एलाग बंदरगा दक्षन में अकबा की खाड यानि लाल सागर की तरफ खुलता है यमन के इन दोनों पोर्ट पर हमले की ना सिर्फ धंकी आती है बलकि हुथी वे द्रोही इन दोनों पर मिजाइल से हमला भी कर चुके हैं हलाकि इसराइल ने ये डिफेंस सिस्टम के जरिये इन हमलों को नाकाम करने का दावा किया है जिस इसराइल की ड्रोन टेकनॉलिजी ने पूरी दुनिया में नाम कमाया अब उसी इसराइल पर उसके दुश्मन के ड्रोन कहर बनकर तूट रहे है इसराइल को बता चल गया है कि इस हमले के पीचे यमन है और वहीं से ड्रोन उड़कर इसराइल तक पहुंचा है इसमें कोई शक नहीं कि इसराइल ने यमन से बदला ले लिया है और बदला भी बहुत बड़ी तबाही मचा कर लिया है यमन ने तेल अबीब पर जोन हमला किया तो इसराइल ने खुदेदा बंदरगाह पर तेल डीपो को टागेट बनाए यही वज़ा है कि यमन के हुथी विद्रोई अब जबाबी कारवाई में इसराइल की तेल और गैस वाले ठिकानों को टागेट बनाना चाहते हैं मुमद्य सागर में इसराइल की ओयल रिग्स को ड्रोन से टागेट बनाकर यमन के हुथी विद्रोई ये भी साबित करना चाहते हैं कि वो इसराइल की दुख्ती नब्स को दबाना जानते हैं आइल रिट्स पर हमले का मतलब है, गैस और तेल की सप्लाई ठप और ये हमले इसरेल की अर्थ बेवस्था को भी बड़ी चोड पहुंचाएंगे. एक ड्रोन कैसे युद के दाइरे को दस गुना बड़ा हसकता है, ये यमन के याफ़ ड्रोन ने साबित कर दिया, खत्रे की धंटी संयुत राष्ट में भी लगातार बच रही है. I can tell you that the Secretary General condemns today's deadly drone attack in Tel Aviv, for which the Houthis in Yemen claimed responsibility. This attack resulted in a death and several injuries. He sends his heartfelt condolences to the victims and their families. नहीं करता, चाहे वो ballistic missile हूँ, cruise missile हूँ, या फैर drone. हुथीवे द्रोहियों के पास बहुत से ऐसे हथियार हैं, जो उसे इरान के जरिये ही मिले हैं. यमन के हुथीवे द्रोहियों को इरान का समर्थन, इस्राइल का दूसरा बड़ा खौफ है. इस्राइल का डर इस हमले से और ज्यादा बड़ गया है, क्योंकि हुथीवे द्रोहियों के याफ़ ड्रोन ने इस्राइल के एर डिफेंस नेटवर्क को खेलोना साबित कर दिया है. यही वज़ा है कि तेल अबीब पर अटैक के बाद अमेरिका पहुंचे, बिन्यमिन नेतन याहू सीज फायर की बात कर रहे हैं, हमास पर बंबारी नहीं, बलकि उस पर दबाव डालने की बात कर रहे हैं, इस वक्त हमास के कबजे में 120 इसराइली बंधग हैं, और इस बात नेतन याहू को काफी बेचेन की अफ़ा है जोई मकात में पहुआ पहुआ है अगर इसराइल को किसी तरफ से कोई खास चुनाती मिली है, तो वो लिबनान का मेलीशिया हजबुला है, और यमन का हुदी वे द्रोही गुट है, लेकिन इसमें खास बात ये है, कि इन दोनों संगठिनों को एरान का पूरा समर्थन, उन्हें एरान से फंडिंग भी मिलती ट्रेनिंग भी मलती है, और ये बहुत अगर तक तहरान के इशारे पर ही अपना ट्रिगर लबाते हैं। इसराइल पर हमास के हमले के नौ महीने पूरे हो चुके हैं गाजा पर इसराइल के आपरेशन के भी नौ महीने पूरे हो गए हैं नौ महीनों की तबाही का दौर ऐसा चला कि युद्गा एपिसेंटर अब गाजा से निकल कर इसराइल और लिबनान बॉर्डर के साथ साथ यमन और लाल सागर में पहुँच चुका है यमन के तेल गुदाम में लगी आग अब भी जल रही है इसी जगा पर इसराइल के फाइटर जेट्स ने भब गिराए थे और फिर लगा कि जैसे पूरा खुदेदाम बंदर का जलने लगा यमन को भी पता चल गया है कि हुथी विद्रोहियों के हमले के बाद जिस तरह से इसराइल ने अटाक किया है उस से यद गाजा से निकल कर अब उसकी जमीन पर पहुँच गया है यमन का गुसा साथ में आजमान पर और यमन की पबलिक इस गुसे का इजहार भी कर रही है गाजा को लेकर फेले आकरोश में अब यमन पर हुआ हमला भी जुड़ चुका है इस से पहले हुथी विद्रोहियों ने इसराइल पर जून और क्रूज मिजाईल से कई हमले किये लेकिन 19 जुलाई को हुए हमले लाल सागर में मौजूद अमेरिकी जंगी जहाजों से लेकर इसराइल के एर और मिजाईल डिफेंस नेटवर को नाकाम साबित कर दिया है और अब खत्रा इसराइल के तेल के कुऊंँ पर मंडराने लगा है क्योंकि इसराइल भी जानता है कि यमन के बाद खोने के लिए कुछ नहीं है और इधर नितन्याहू और बाइडन के बीच जो भी बात होगी उसमें आरब देशों को लेकर एक बहुत ही खतरनाक फैसला भी हो सकता है सबसे बड़ी बात ये कि इसराइल के नंबर वन दुश्मन इरान को लेकर डोनाल्ड ट्रम के साथी जेरी वेंस ने ऐसा सुझाव दिया जिसे लेकर पश्चिम एशिया ही नहीं बलकि पूरी दुनिया में युद्ध छिरने का खतरा है देखे रेपोर्ट एक तरफ गाज़ा में इसराइल का नया हमला हुआ है और दूसरी तरफ नेतनयाहू और गोला बारूत की डिवान के साथ अमेरिका में मौचूद है गाज़ा में इसराइल के बंबारी से एक ही दिन में करीब सौ लोगों की मौत हो चुकी है तीन सौ से ज़्यादा घायल है ये गाजा में सबसे अखोनी दिनों में से एक साविट हुआ है गाजा के खान यूनिस इलाके में ना सिर्फ इस्रेली वायू सेना ने बंबारी की यहां पर इस्रेली टैंक मारकवा ने भी अंधा दून गोले बरसाए और नतीजे आपके सामने अपने परिवार के कई लोगों को खोने वाले एहमद समूर लाशों को उठा उठा कर ठक चुकिया इस्रेल ने जब हमला किया तो एक चार मंजिला इमारत पूरी तरह ठह गई एहमद समूर का घर इसी इमारत में था गूफ उढ है πडक Y अभल मेंद समूर आपके का तापके क मौक समूर धबचे को घ की लोगों लोगों खिस्मोनाओ खिस्ट मेंदा तो कि इमारत रम अबलात, था लजदा के नासिर मेडिकल कॉंपलेक्स में एक साथ करीब 200 घाय लोगों को पहुंचाया गया बहुत से लोग मर चुके थे लेकिन उनके रिष्टदारों को उमीद थी कि सांस बाकी है ये तस्वीरे बता रही है कि एक तरफ गाजा में तबाही जारी है लेकिन दूसरे तरफ अमेरिका में नेतर्याहो को घेरने की कोशिश भी जारी है फॉइट हाउस के खरीब ये लोग नेतर्याहो का विरोध करने पहुंचे है ये गाजा में हजारों लोगों की मौत पर बाइडन प्रशासन को जगाना चाहते हैं ये इसरेल को जारी बम और गोला बारूत की सप्लाई रुकना चाहते हैं ये सब एक प्रदर्शन का हिस्सा है ये वेक्ति आँखों पर पट्टी बांधे और हत्कडी लगाये हुए खड़ा है चिक वैसे ही जैसे इसरेल गाजा और विस्ट बैंक में हजारों लोगों को दिरफ्तार कर चुका है गाजा में तबाही रुपने का नाम नहीं ले रही गाजा में नौ महीनों से जारी बंबारी में 49,000 लोगों की मौत हुचकी है 90,000 लोग गायल हुए है सेक्डों हजारों लाशे मलबे में दबी हुई है नया तना विस्ट बैंक में भी फैल गया है जहां इसरेली सेना की गुलीबारी में फिलिस्टीन के पांच लोगों की मौत हुई है इसरेल का दवा है कि इन में हमास और फत्तह गुट के लोग थे इसरेल का ये हमला विस्ट बैंक में तुलकर्म इलाके में हुआ गाजा और विस्ट बैंक दोनों जगे इसतवाही के बीच अमेरिका से एक बहुती खतरनाक आइडिया सुझाया गया है जो पूरे पश्वम एशिया को ऐसे युद में जोग सकती है जिसके बाद तीस तरह विश्व युद शुरू हो जाएगा इस बात की पूरी गैरेंटी है अमेरिका में ओहायो की सिरेटर और डोनल्ल टरम्प के रनिंग मेट जेडी विंस जो रिपबलिंगन पार्टी के वोईस बेसिडेंट के काटिडेट के रुप में हो रहे हैं उन्होंने अमेरिका के नियूज चैनल को दिये इंटर्विव में बहुती खतरनाक रास्ता दिखाया है जेडी विंस ने कहा है कि एरान के खिलाफ बाकी अरब देश एक जूट हो जाए जेडी विंस ने कहा कि इजरेल को बचाने के लिए जो बाइडन ने जो कुछ नहीं किया है और ना ही इरान को कंजोर करने के लिए उनकी सरकार कुछ ठोस कर पाई है अमेरिका की तरफ से पश्म एशिया में नई गुटबाजी तियार करने के बीच चीन ने बहुत बड़ा बयान दे दिया है सुएक राश्त सुरक्षा वरिशद में चीन ने कहा है कि टू स्टेट वाला उपाय जो जो ज़रूरी है यानि इस्राइल भी देश रहे और फिलिस्टीन भी देश बने ये ऐसा सुझाओ है जिसका समर्थन भारत भी करता है यही पूरे पश्म एशिया में स्थाई शाई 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 कायम करने के लिए सबसे बहतर तरीका माना चाता है जिस्पर इस्राइल राजिक नही है इस्राइल भी देश मंतरी से फिलिस्टीन के अलग अलग गुटो की मुलाखा इस मीटिंग में हमास वारफ फता दोनों गुट के निदा शामिल हुए खबर यह है कि फिलिस्टीन के 14 गुट इस बात पर राजी हुए हैं कि पेलो यानि फिलिस्टीन लिबरेशन और्गनाइजेशन पूरे फिलिस्टीन के लोगों का सही प्रतिनी लिद्ट करता है जहां अमेरिका फिल हुए है वहाँ चिन ने बाजी मारी है सौधी अरव और इरान के बीच दोस्ती कराने के बाद चीन इसरेल और फिलिस्तीन के बीच थाई हल निकालने में जुट गया है चीन अब डिल मेकर बना चाहता है लेकिन इन तस्वीरों के बीच अगला एक हफता गाजा में चल रहे युद्ध के लिए बहुत एहम होने वाला है जुलाई के अन तक अगर ये युद्ध रुकता हुआ नजर नहीं आया तो समझ लिजिए कि फिर ये युद्ध बुरी तरह आउट अफ कंचोर हो जाएगा